नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। ए किसी कार्य को 12 दिन में कर सकता है, बी ए से 60% अधिक कार्य कुशल है, बी अकेले कार्य को कितने दिनों में संपन्न करेगा। सबसे पहले देखेंगे ए जो है, ए अगर मैं हंड्रेड साठ प्रतिशत अधिक कार्य कुशल है बी ए से, तो ए अगर मैं एक दिन में 100 काम करेगा तो बी एक दिन में 160 काम करेगा। इसको रेशियो में चेंज करेंगे तो एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, दो पचे दस और दो अट्ठे सोलह। तो इस बात को याद रखिएगा। अब देखिए कह रहा है कि ए जो है किसी काम को 12 दिन में कर ले रहा है और ए का एक दिन का काम यहाँ पे आया है 5, अब 12 गुणे 5 करेंगे तो यहाँ पे हमको मिलेगा 60, इतना ही तो मिलेगा। अब ए जो है 12 दिन में काम को करता है, एक दिन का काम 5 है और कुल काम 60 गो है। बी जो है एक दिन में 8 काम करता है तो बी का कुल कार्य करने का दिवस कितना होगा, तो 8 से बस इसको भाग दे दीजिए, जो आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। इतना ही करना है आपको। तो 60 में 8 से भाग दे दीजिए, चार पंद्रह हम साठ और चार दूनी आठ, पंद्रह बट्टा दो, या इसी को कट करेंगे तो दो सत्ते चौदह, एक बट्टा दो, यानी कितना आ गया सात सही एक बट्टा दो दिन में ये 60 काम को कंप्लीट कर लेगा बी। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही है। 12 पुरुष एक कार्य को 24 दिन में पूरा करते हैं, 8 पुरुष इस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे। 8 पुरुष जो है मान लीजिए कि कार्य को एक दिन में पूरा करेंगे, 12 पुरुष कार्य को कितने दिन में कंप्लीट करते हैं, तो 24 दिन में कंप्लीट करते हैं। 8 से इसको काट देंगे, आठ तिरीके चौबीस, तो एक्स बराबर बारह तिहाई छत्तीस, यानी कि 36 दिन में काम को 8 पुरुष कंप्लीट कर लेंगे, ऑप्शन नंबर सी। इस प्रश्न में कहा गया है कि ए 5000 लगाकर एक व्यापार आरंभ करता है तथा बी 2 महीने बाद 4000 लगाकर व्यापार में शामिल हो जाता है, 6 महीने बाद सी रुपया 8000 लगाकर शामिल हो जाता है। यदि वर्ष के अंत में लाभ दो बाईस हजार दो सौ मिला हो तो इसमें से प्रत्येक का भाग ज्ञात कीजिए। इस तरह से जब क्वेश्चन देता है ना, ये साझेदारी का प्रश्न है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ए, फिर उसके बाद है आपका बी, फिर उसके बाद है सी, इनके द्वारा लगाए गए धन का अनुपात ज्ञात करेंगे। तो इनका है 5000, इन्होंने लगाया है 4000 और इन्होंने लगाया है आठ, आठ हजार। इस तरह से इन्होंने अपना अपना पैसा लगाया है। अब यहाँ पे देखेंगे ना तो ये तो कुल 12 महीने के लिए लगा रहे हैं और ये जो है 12 साल के अंत में कह रहा है, तो 12 महीने 2 महीने बाद आ रहे हैं तो मतलब 10 महीने के लिए ही अपना धन लगाएंगे। और ये जो है ये कितने समय के लिए, तो ये 6 महीने बाद आ रहे हैं तो 6 महीने के लिए ही अपना पैसा लगाएंगे।
रेशियो में बदलने के लिए सबको काटेंगे, तीन जीरो से एक दो तीन, एक दो तीन कट गया ये। अब देखेंगे किससे कटेगा, तो चार से काटिए, चार एक अन्य चार, चार तिहाई बारह और चार दूनी आठ। अब ये देखेंगे किसी नंबर से कटेगा क्या, तो तीन है, दस है, दो है, छह है, किसी नंबर से नहीं कटेगा, तो पाँच तिहाई पंद्रह रेशियो ये दस है और ये छः दूनी बारह, ये आ गया आपका, यानी कि पंद्रह रेशियो दस रेशियो बारह आ गया। ए का हिस्सा देखेंगे कितना होगा, तो ए का हिस्सा पंद्रह बटा, सबको जोड़ लीजिए, पंद्रह सैंतीस आएगा ये, सैंतीस से काटेंगे सात छः के बयालीस, चालीस तीन छः के अट्ठारह, छः बार में ये कट जाएगा, यानी छः सौ आ जाएगा। तो ए का हिस्सा कितना होगा, पंद्रह छः के नब्बे, यानी देखेंगे तो ए का हिस्सा कितना आएगा, पंद्रह छः के नब्बे, नौ हजार। इसी तरह से बी का हिस्सा देखेंगे ना, तो बी में क्या है, दस ऊपर है ना, तो दस और नीचे सैंतीस लिख के काटेंगे तो छः ही हजार तो आएगा ना, छः सौ, तो छः सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका आ जाएगा बी का हिस्सा छः हजार। सी का देखेंगे तो बारह गुणे छः सौ, तो इनका हो जाएगा बारह छः के बहत्तर, सात हजार दो सौ। तो इस तरह से ए का हिस्सा नौ हजार, बी का हिस्सा छः हजार और सी का हिस्सा सात हजार दो सौ। ऑप्शन में देखेंगे तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपका सही है। आशा करता हूं साझेदारी से संबंधित ये प्रश्न आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। चैनल पर दोस्तों नए हैं चैनल को सब्सक्राइब आपसे हाथ जोड़ करके निवेदन है जरूर कीजिएगा। Thank you, best of luck.